गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह के सात बज गए हैं, जल्दी से उठ जाइए। और आज के जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हैं, आप मतलब उनतीस जनवरी के जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हैं वो मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। आपको पता ही है कि सुबह रोज़ सात बजे ये करंट अफेयर पढ़ाए जाते हैं आपको, लेकिन मैं बहुत इम्पोर्टेंट जो करंट अफेयर आपके एग्ज़ाम के लिए होते हैं वही लेकर आता हूँ, तो कोई भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। तो शुरुआत करते हैं, किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है भैया? भारत के किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन से सर्टि, स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है? तो विशाखापट्टनम, वाइजैग रेलवे स्टेशन या विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन, ये आईजीबीसी के द्वारा दिया गया है। IGBC Indian green building council के द्वारा दिया गया है। मतलब ऐसा रेलवे स्टेशन भारत के अंदर जो आप समझ सकते हैं कि हमारे इन्वायरमेंट को ज़्यादा नुकसान ना पहुंचा रहा हो, मतलब ऐसी व्यवस्था उस रेलवे स्टेशन पे की गई हो, ऐसी साफ़ सुथरी व्यवस्था या जो भी गंदगी है उसको इस तरीके से डंप किया जा रहा है कि मतलब हमारे इन्वायरमेंट पे वो ज़्यादा बुरा प्रभाव ना डाल रहा हो। तो ये पहली रैंक पर आया है, बयासी पॉइंट इसको मिले हैं विशाखापट्टनम। तो किस राज्य ने एक सौ पैंसठ पशुओं के लिए एम्बुलेंस की शुरुआत की है? तो राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के सीएम हैं जगन मोहन रेड्डी, गवर्नर हैं वहाँ के विश्वभूषण हरिचंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसार भारती ने, दूरदर्शन का ही ये पार्ट है, प्रसार भारती ने किस देश के मीडिया प्राधिकरण के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, अर्थात एमओयू साइन किया है? तो इजिप्ट के साथ। किस लिए? कंटेंट एक्सचेंज करने के लिए, मतलब न्यूज़ या जानकारी एक्सचेंज करने के लिए। इंडिया की जो प्रसार भारती है वो अपना न्यूज़ या अपना कंटेंट वहाँ एक्सचेंज करेगी और वो हमें एक्सचेंज करेगी, हमको देगी। प्रसार भारती की बात करें, प्रसार भारती के वर्तमान में सीईओ हैं श्री गौरव द्विवेदी साहब। प्रसार भारती का गठन उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। प्रसार भारती हमारी भारत सरकार के ही अधीन है और किसके अधीन है, किस मिनिस्ट्री के अधीन है? तो ministry of information and broadcasting. Next question है, कौन सा देश भविष्य के मंगल अभियानों के लिए परमाणु इंजन का परीक्षण करेगा? तो अमेरिका। अमेरिका की जो नासा एजेंसी है, National Aeronautics and Space Administration, headquarter जिसका वाशिंगटन डीसी है अमेरिका के। अब इन्होंने क्या करना है कि परमाणु इंजन का ये परीक्षण करेंगे। मंगल जो अभियान करने वाले हैं भविष्य में, उसके लिए परमाणु इंजन का ये परीक्षण करेंगे। नाभिकीय विखंडन की क्रिया उसमें होगी, जिससे ढेर सारा ईंधन इनको प्राप्त होगा और ये आसानी से मंगल तक अपने जो यान है भेज सकेंगे। और अभी तक आपको पता है कि किसी भी देश ने मंगल पर किसी व्यक्ति को, किसी साइंटिस्ट को नहीं भेजा है, लेकिन ये करने का प्रयास नासा करेगी। इसी कारण से परमाणु इंजन का परीक्षण कर रही है, ताकि जो नाभिकीय विखंडन की क्रियाएँ वो होती रहेंगी और ज़्यादा ईंधन मिल जाएगा और इसके माध्यम से ये आसानी से पहुँच जाएगा। हमारा भारत, आप जानते हैं, पहली बार में ही मंगलयान हमारा सफल सफलता से मंगल पर पहुँच गया था। ऐसा करने वाले विश्व के हम पहले देश थे जो पहली बार में सफलतापूर्वक हमने पहुँचा दिया था। अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं Joe Biden. Orange festival 2023 कहाँ मनाया गया? तो नागालैंड में, नागालैंड के कोहिमा में मनाया गया। हाल ही में उत्तर भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सोलर परियोजना, फ्लोटिंग सोलर जो सिस्टम है, ये कहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया? चंडीगढ़ के अंदर। बनवारी लाल पुरोहित जी ने किया है। बनवारी लाल पुरोहित ये पंजाब के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर गार्जियन 2023 ये वायु अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? वीर गार्जियन 2023 वायु अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? तो भारत और जापान के बीच में हुआ है। भारत की जो वायुसेना है इसको भारतीय वायुसेना कहा जाता है, इंडियन एयरफोर्स। ऐसे ही जापान की जो वायुसेना है एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स उसे कहा जाता है। ये वायु अभ्यास जो है 10 जनवरी से 26 जनवरी तक चला, 16 दिन तक चला। कहाँ पे? जापान के अंदर। ऐसे हमारी इंडियन एयरफोर्स का हेडक्वार्टर दिल्ली में है। हमारी इंडियन एयरफोर्स का जो गठन है, स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुआ था। इस समय इंडियन एयरफोर्स के जो प्रमुख हैं राकेश कुमार सिंह हैं। पूरा नाम है राकेश कुमार सिंह भदौरिया, ठीक है। और कंप्लीट जीएस के class notes अगर आपको चाहिए तो SHRI education एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं, आप ले सकते हैं। अब देखिए, डेटा गोपनीयता दिवस कब मनाया जाता है? मतलब वर्ल्ड डाटा प्राइवेसी डे जो मनाया जाता है कब मनाया जाता है? 28 जनवरी को। हर साल 28, हर साल 28 जनवरी को डेटा गोपनीयता दिवस या वर्ल्ड डाटा प्राइवेसी दिवस मनाया जाता है। ये विश्व लेवल पर मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है कि लोगों का ये अधिकार है कि जो अपने व्यक्तिगत जानकारी है उसकी रक्षा करें।
ठीक है, तो दोस्तों ये आठ Current Affairs हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं। मैं वैसे ही Current Affairs चूज़ करके आपके लिए लाता हूँ जो एग्ज़ाम में आ सकें, तो कोई भी ये वीडियो मिस मत कीजिएगा। Current Affairs के साथ साथ डेली कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट क्लासेस भी होती रहती हैं, जैसे अभी वर्तमान में पॉलिटी की क्लास हो रही है और इंडियन नेशनल मूवमेंट ख़त्म होने वाला है, एक दो वीडियो और है, इंडियन नेशनल मूवमेंट आपका कंप्लीट हो जाएगा, लगभग साठ वीडियो हैं, तो ज़रूर देख लीजिएगा। और इसके अलावा कौन सी क्लास चल रही है, modern history के शॉर्ट नोट्स बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से यूनिक वे में पढ़ाया जा रहा है, आप पढ़ लीजिएगा। हम आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।